नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम मध्यकालीन भारत के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मुगल कालीन प्रशासन व्यवस्था, इसको यहाँ पर कवर करेंगे। जैसा आप जानते हैं, हमारी एक डिटेल सीरीज चल रही है जिसमें हम जीके को पूरी डिटेल के साथ टू द पॉइंट नोट्स के माध्यम से कवर कर रहे हैं। इस सीरीज के अंतर्गत हम मध्यकालीन भारत को कवर कर रहे थे। मध्यकालीन इतिहास में हमने भारत पर अरबों के आक्रमण की बात करी, दिल्ली सल्तनत की बात करी, गौरी गजनवी, उनसे जुड़े हुए जितने क्वेश्चंस थे कहानी के रूप में सिंपल सरल नोट्स के माध्यम से उनको कवर किया। विजयनगर साम्राज्य को देखा हमने, बहमनी साम्राज्य को देखा और जो अलग-अलग स्वतंत्र प्रांतीय राज्य वहां पर बने उनको कवर हमने कर लिया था। सीरियल वाइज हम चल रहे थे और उसके बाद आपका सूफी आंदोलन, भक्ति आंदोलन और फिर मुगल साम्राज्य हमने कवर करना था। लेकिन कुछ फ्रेंड्स के कमेंट थे कि पहले मुगल कालीन प्रशासन को यहाँ पर कवर करा दिया जाए, तो आज के वीडियो में हम मुगल कालीन जो प्रशासन होता था, उनका केंद्रीय प्रशासन और उनका प्रांतीय प्रशासन, कैसे उनका साम्राज्य बटा होता था, कौन कौन से महत्वपूर्ण अधिकारी होते थे, उनका काम क्या होता था, उन सबको हम आज की क्लास में कवर करेंगे। अगर आपने मध्यकालीन भारत के इतिहास की इससे पहले की डिटेल क्लासेस को नहीं देखा है तो आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करेंगे। मुगल कालीन प्रशासन की अगर हम बात करें, देखिए मुगलों का साम्राज्य किन किन वर्गों में बटा होता था, तो मुगलों में जो साम्राज्य का विभाजन किया गया था वो कई सारे सूबों में किया गया था। यह विभाजन अकबर के काल में हुआ था, ठीक है। तो मुगल साम्राज्य जो था, पूरा साम्राज्य कई सारे सूबों में बटा होता था, ठीक है। सूबों की संख्या पूछी जाती है, उसको भी हम आगे कवर करेंगे कि अकबर ने कितने सूबों में विभाजित किया, कितने सूबे उसने जीते, औरंगजेब के काल में कितने सूबे थे। तो मुगल साम्राज्य किसमें बटा होता था? सूबों में बटा होता था। सूबा यानी प्रांतों में बटा होता था। जो प्रांत होते थे, सूबे होते थे, वो कई सारे सरकारों में बटे होते थे। सरकार यानी जिले। क्वेश्चन बनता है मुगल काल में जिले को क्या कहते थे, तब आप कहेंगे सरकार कहते थे। तो सबसे ऊपर प्रांत होता था, ठीक है, यानी सूबा, और सारे जो प्रांत थे आपके वो सरकार यानी जिलों में बटे थे। ये जो जिले थे सरकार, ये आपके परगनों में बटे हुए थे जिनको महाल कहा जाता था, और फिर यही सारे परगने गांवों में बटे होते थे। तो सबसे बड़ी प्रशासनिक इकाई अगर आपसे पूछेगा तो सूबा, और सबसे छोटा आपका गांव, और साथ में आपका विभाजन। अब हम इसी को कवर करेंगे। पहले केंद्रीय प्रशासन को देखेंगे, फिर सूबे में कौन-कौन होते थे अधिकारी, जिले में कौन होते थे, परगनों में कौन होते थे और गांव में कौन होते थे, ठीक है। चलिए, केंद्रीय प्रशासन की बात करें तो राज्य का प्रधान जो होता था, जो प्रमुख होगा वो राजा ही होता था, मुगल बादशाह ही होता था। राजा के बाद केंद्रीय प्रशासन में मंत्री पद प्रमुख होते थे, यानी साम्राज्य का प्रमुख जो होता था, सबसे ऊपर जो होता था केंद्रीय प्रशासन में, वो राजा होता था। राजा की मदद के लिए राजा के बाद उसके कुछ मंत्री होते थे, कुछ अधिकारी होते थे। प्रमुख मंत्री पद हैं जो राजा के साथ होते थे उसकी मदद के लिए, उनको जानते हैं कौन-कौन है। सबसे पहले आता है वजीर। इसे वकील या वकील ए मुतलक कहा जाता था। देखिए दोनों एक ही पद हैं, वकील कह ले या वजीर कह ले। कुछ जगहों पर दीवान को भी वजीर कहा गया है, वो क्यों कहा गया है उसको हम आगे कवर करेंगे, लेकिन फिलहाल इतना याद करिए सबसे ऊपर राजा होता था, राजा के बाद जो प्रमुख होता था वो वजीर होता था, जिसे वकील या वकील ए मुतलक कहा जाता था। ये साम्राज्य का प्रधानमंत्री होता था। मुगल प्रशासन में सम्राट के बाद शासन के कार्यों को संचालित करने वाला सबसे इंपॉर्टेंट अधिकारी यही वकील होता था, यही वजीर होता था। ठीक है, राजा के बाद नंबर दो कौन है? वकील है। ठीक है, इसका मेन काम क्या होता था? इसका मेन काम होता था राजस्व और वित्तीय मामलों का प्रबंधन देखना। देखिए मुगल काल में या किसी भी काल में अगर आप देखेंगे जो सबसे इंपॉर्टेंट विभाग होता था वो फाइनेंस विभाग यानी वित्तीय विभाग होता था। राजा के बाद दूसरा सबसे बड़ा पद वजीर का होता था और ये प्रमुख वित्त अधिकारी होता था। इसका काम होता था राजस्व और वित्तीय मामलों का प्रबंधन करना। ठीक है, इसके अलावा इसे कई सारे अधिकार भी प्राप्त थे। जो अलग-अलग विभाग होते थे, अलग-अलग पद होते थे केंद्रीय शासन में, राजा के बाद उनकी नियुक्ति करने का जो अधिकार दिया जाता था वो इसी को दिया जाता था। हालाँकि धीरे-धीरे उसको खत्म कर दिया था, इसकी शक्तियों को कमजोर कर दिया था। वो कैसे हुआ उसको भी जानेंगे। अकबर ने अपने वकील बैरम खान के बाद इस पद के महत्व को कम करने के लिए एक नया पद दीवान ए वजारत ए कुल की स्थापना करी। अभी हम यहां पर देखेंगे मुगल शासक और उनके वजीरों के बारे में, उनके वकील के बारे में, जो कि दूसरा सबसे बड़ा पद होता था। जो सबसे ज्यादा शक्तिशाली वजीर था वो था बैरम खान, और वो अकबर के शासनकाल में था। अकबर ने जब शासन को संभालना शुरू किया तो उसने ये जो एक पद हो गया, राजा के बाद सारी शक्तियां इसके पास होती थी, तो अकबर ने सोचा कि सारी शक्तियां एक व्यक्ति पे ना हो, शक्तियों का विभाजन हो जाए, तो उसने इसके समांतर में एक नया पद यहां पर सृजित किया जिसे दीवान ए वजारत ए कुल या सिंपल भाषा में जिसे दीवान कहा जाता था। तो क्वेश्चन आपका बनेगा, मैं आपको साथ-साथ बताते हुए भी चलूंगा कि कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं और कहानी की तरह हम समझते हुए चलेंगे। सिंपल भाषा में पूछेगा मुगल काल में दीवान का पद किसने सृजित किया था, तो अकबर ने किया था। क्यों किया था? क्योंकि यह दूसरा सबसे शक्तिशाली व्यक्ति था वजीर राजा के बाद, और सारे अधिकार इसी के पास होते थे। ठीक है, अब आपको यह भी पता चल गया कि वजीर या वकील क्या करता था, तो राजस्व और वित्तीय मामलों का प्रबंधन देखता था।
मुगल शासक और उनके वजीर। बाबर का जो वजीर था उसका नाम मेहदी ख्वाजा था। हुमायूं के वजीर का नाम निजामुद्दीन अहमद और हिंदू बेग था। ये दो उसके वजीर थे। क्वेश्चन कई बार बन सकता है कि यह किसका वजीर था, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट पद है। अकबर का जो वजीर था या वकील था वो बैरम खान था, जो कि सबसे ज्यादा शक्तिशाली था। बाकी इसमें किसी के पास उतनी शक्तियां नहीं रहीं जितनी बैरम खान के पास रहीं। इसीलिए अकबर ने इस अपने काल में एक नया पद बनाया, दीवान। ठीक है, जहांगीर के काल में इस पद को भरा ही नहीं गया, क्योंकि दीवान पद की स्थापना हो गई थी। अब शक्ति का जो केंद्र था राजा के बाद वो वकील नहीं रह गया, वो दीवान बन गया। तो जहांगीर के काल में वो पद खाली रहा और शाहजहां तक आते आते वकील का पद या जो वजीर का पद था वो खत्म कर दिया गया। तो किसके काल में दीवान का पद बना, किसके काल में वकील का पद खाली रहा और किसके काल में उसे खत्म कर दिया, आप आसानी से अब बता देंगे। तो हमने ये एक व्यक्ति की बात करी वकील के बारे में जिसे वजीर कहा गया है। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरा व्यक्ति जो दूसरा प्रमुख होता था केंद्रीय प्रशासन में, वो है हमारा दीवान। अब इसके बारे में आधी बातें तो आपको पता है कि इसका गठन किसने किया था, इस पद को सृजित किसने किया था, अकबर ने किया था। इसका भी जो इंपॉर्टेंट काम होता था वो वित्त और राजस्व का ये काम देखता था, उसका सर्वोच्च अधिकारी था। वकील तो करता ही था, लेकिन उसी के समकालीन एक दूसरा व्यक्ति खड़ा कर दिया। अब दोनों के समान अधिकार हैं, दोनों उस काम को कर रहे हैं, तो दोनों की शक्तियां यहां पर क्या हो गई, बराबर हो गई। तो ये भी वही काम करता था। ठीक है, दीवान ही शाही खजाने का प्रबंधन और हिसाब की जांच करता था। और वैसे भी जब इस पद का सृजित हो गया था तो धीरे-धीरे वकील का पद समाप्त हो गया और यही पद आगे कंटिन्यू करेगा। तो शुरुआत में जो वित्त विभाग का प्रमुख होगा वजीर या वकील था, बाद में दीवान हुआ और कुछ जगहों पर इसे ही वजीर भी कहा गया है। ठीक है, क्योंकि धीरे-धीरे सारे अधिकार इसी पे आ गए थे। दीवान के नियंत्रण में ही करों की वसूली और उसकी रकम के विषय में निर्धारण होता था। यानी लगान की वसूली कैसे होगी, कैसे करी जाएगी, लगान कितना होगा, वो सब डिसाइड कौन करेगा, दीवान करेगा। इस पद की स्थापना अकबर ने वजीर के एका अधिकार को खत्म करने के लिए किया था। ठीक है, सम्राट की अनुपस्थिति में शासन के साधारण कार्यों को ये दीवान ही देखता था। अब आपको क्लियर हो गया वकील या वजीर और दीवान में। अकबर के समय उसका वित्त विभाग दीवान मुजफ्फर खान ये संभालता था। बाद में उसका वित्त विभाग उसका दीवान राजा टोडरमल बना, जिसने दहसाला बंदोबस्त किया था। उसको भी हम कवर करेंगे अगली क्लास में। और अगला शाह मंसूर, ये अकबर के प्रमुख दीवान रहे थे।
दीवान के पद पर सबसे लंबे समय तक 31 साल तक काम करने वाला व्यक्ति था असद खान। ये औरंगजेब के समय दीवान के पद पे काम करता था। दीवान का पद आप समझ सकते हैं, वहां का साम्राज्य का प्रधानमंत्री, राजा के बाद दूसरा व्यक्ति। तो क्वेश्चन आएगा, दीवान का पद किसने सृजित किया, दीवान का पद किसके एकाधिकार को खत्म करने के लिए बनाया गया था, दीवान के पद पर सबसे लंबे समय तक कौन रहा। तो, तो अब आप सारे आंसर कर सकते हैं। दीवान के पद पर सबसे लंबे समय तक रहने वाला व्यक्ति असद खान था, जो औरंगजेब के समय 31 साल तक मुगल काल में दीवान रहा। इस दीवान की मदद के लिए कुछ अधिकारी होते थे, उनको देख लेते हैं, क्योंकि सबसे बड़ा तो यही है अधिकारियों में, राजा है, उसके बाद ये है, उसके नीचे जितने अधिकारी होंगे वो सब दीवान की ही मदद करेंगे और फिर दीवान राजा की मदद करेगा। तो कुछ इंपॉर्टेंट अधिकारी हैं, उनको देखेंगे और फिर जो अन्य महत्वपूर्ण अधिकारी हैं उनको देखेंगे। देखिए, पहला होता था दीवान एक खालिसा। दीवान एक खालिसा शाही भूमि की देखभाल करने वाला व्यक्ति होता था। मुगल काल में शाही भूमि की देखभाल करने वाला कौन होता था? तब आप कहेंगे दीवान ए खालिसा। अगला है दीवान ए तन। ये बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हो जाएगा। तन से ही आप इसको जोड़ सकते हैं वेतन के साथ। यह वेतन और जागीरों से संबंधित मामलों का निपटारा करता था। इस पॉइंट को याद करना कि केंद्रीय प्रशासन में मुगलों के वेतन देने का काम कौन कर रहा है? दीवान ए तन कर रहा है। क्योंकि अभी हम आगे सूबों का प्रशासन, जिलों का प्रशासन देखेंगे, वहां पर यह चेंज हो जाएगा। तो दीवान ए तन कौन होता था? वेतन और जागीर से संबंधित जो मामले होते थे उनका निपटारा करता था, उनकी देखभाल करता था। ठीक है, मुशरिफ की बात करें, दो इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं, एक है मुशरिफ और एक है मुस्तौफी। मुशरिफ यह राज्य की आय व्यय का लेखा जोखा रखता था, कितना आया कितना गया वो सब हिसाब कौन रखेगा, लेखा जोखा अपने पास मुशरिफ रखेगा। ठीक है, लेखा अधिकारी होता था। इसी के साथ होता था मुस्तौफी, यह आय व्यय का निरीक्षक होता था, यानी मुशरिफ द्वारा तैयार जो लेखा जोखा है उसकी जांच करने का काम मुस्तौफी करता था। तो मुशरिफ और मुस्तौफी दोनों इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं। मुशरिफ रिपोर्ट तैयार करेगा, जांच मुस्तौफी करेगा। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट अधिकारी थे दीवान की मदद के लिए। आगे और अधिकारी हैं दीवान की मदद के लिए, उनको कवर करेंगे। अभी एक और इंपॉर्टेंट अधिकारी है, उसको देखते हैं। यह है मीर बख्शी। मुगल काल में दो बख्शी होते थे, एक होता था मीर बख्शी और एक होता था सिर्फ बख्शी। जो मीर बख्शी होता था वो केंद्रीय स्तर पे होता था, जो प्रांतों में होता था उसे बख्शी कहा जाता था। ठीक है, मीर बख्शी सैन्य विभाग का सर्वोच्च अधिकारी होता था।
इसके पास दीवान ए आरिज के समस्त अधिकार होते थे। देखिए, दीवान ए आरिज, जब हमने दिल्ली सल्तनत का प्रशासन देखा था उसमें हमने देखा था कि यह एक सैन्य विभाग होता था, ठीक है। तो दीवान ए आरिज एक सैन्य विभाग है। तो सैन्य विभाग के पास जो जो अधिकार होते थे मुगल काल में, वो सारे अधिकार मीर बख्शी के पास थे। तो मुगल काल में सैन्य सर्वोच्च सैन्य अधिकारी या सैन्य विभाग का सर्वोच्च अधिकारी कौन हो जाएगा? मीर बख्शी हो जाएगा। मीर बख्शी का पद अकबर के शासन काल में ही शुरू किया गया था। इसका मेन काम क्या होता था? इसका मेन काम सैनिकों की भर्ती करना, सैनिकों का हुलिया रखना, रसद प्रबंधन करना, सेना में अनुशासन बनाए रखना, सैनिकों के लिए हथियार, हाथी घोड़े, इनका प्रबंधन करना और शाही महल की सुरक्षा करना। तो सैन्य का सबसे बड़ा अधिकारी है। सेना कैसे चलेगी, कैसे उसके लिए सामान आएगा, वो सब इसी का काम होता था, ठीक है। मनसबदारी प्रथा को सुचारू रूप से चलाना भी इसकी जिम्मेदारी थी। देखिए, मुगल प्रशासन या मुगल शासन व्यवस्था को हम चार क्लास में कवर करेंगे। आज हम केंद्रीय प्रशासन और प्रांतीय प्रशासन और उनके अधिकारी को देखेंगे। अगले वीडियो में हम मुगलों की सैन्य व्यवस्था को देखेंगे, मनसबदारी व्यवस्था को देखेंगे। उसके बाद मुगल काल की जो राजस्व प्रणाली थी, भूमि की लगान विधियां थी, उनको कवर करेंगे। और उसके बाद मुगल काल की चित्रकला, स्थापत्य कला, साहित्य से संबंधित जो प्रश्न हैं उनको देखेंगे। तो मनसबदारी प्रथा के बारे में डिटेल में हम अगली क्लास में जानेंगे। यहां पर सिर्फ इतना याद कर लीजिए, मनसबदारी प्रथा को अकबर ने शुरू किया था और इसको सुचारू रूप से चलाने का काम सैन्य सबसे सर्वोच्च अधिकारी करता था, मीर बख्शी। क्वेश्चन बन जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट जो अधिकारी है वो होता था सद्र ए कुल, जिसे सद्र उस सुदुर या सदर भी कहा जाता था। धार्मिक मामले का प्रबंधक व सलाहकार होता था सद्र ए कुल। सदर ए कुल क्या हो जाएगा? सीधा क्वेश्चन बनेगा, मुगल काल में धार्मिक मामलों का प्रबंधक कौन होता था? तब आप कहेंगे सद्र ए कुल होता था। इसे शेख उल इस्लाम के नाम से भी जाना जाता है, तो इसको भी आपने याद करना है। मुगल काल में सबसे पहले इस पद पर, सदर के पद पर कौन बैठा था? शेख गदाई बैठा था। पूछा नहीं जाएगा, बहुत रेयर चांस है, लेकिन नोट कर लीजिए, ठीक है। इसके जो मेन काम होते थे, धार्मिक मामलों में राजा को सलाह देने इसका काम होता था। जो धार्मिक कार्य होंगे, शैक्षणिक कार्य होंगे, उनके लिए आवंटन करना, जो अनुदान दिया जाएगा वो काम यही करता था। इसके अलावा राजा जब नहीं होता था उपस्थित तो न्याय का काम भी मुख्य तौर पर यह करता था, ठीक है, सद्र ए कुल। तो ये हमने पहले राजा की बात करी, फिर हमने जो इंपॉर्टेंट अधिकारी थे, वकील को देखा, दीवान को देखा, हमने मुशरिफ मुस्तौफी उनको देखा जो दीवान की मदद के लिए थे, मीर बख्शी और सद्र के बारे में बात करी। इन चारों के अलावा भी कुछ और अधिकारी थे जिनको लेकर सवाल आते हैं। अब हम उन अधिकारियों की बात करेंगे, फिर हम प्रांतों की तरफ चलेंगे, ठीक है।
सबसे पहले है मीर ए सामा। इस पद की स्थापना अकबर ने करी थी। यह घरेलू मामलों का प्रधान होता था, यानी एक तरीके से गृह मंत्री होता था। शाही महल, हरम, रसोई, कारखानों सबका प्रबंधक यही होता था। शाही महल की सुरक्षा करना, राजा के परिवार, महल, उसकी दैनिक आवश्यकताओं को पूरा करना, इसी का काम होता था मीर ए सामा। तो लिखा है घरेलू मामलों का प्रधान, चाहे राज्य से जुड़े घरेलू मामले हों, राजा से जुड़े हों, राजा के परिवार से जुड़े हों, कारखानों से जुड़े हों, उन सब का प्रबंधक कौन होता था? मीर ए सामा। सीधा क्वेश्चन बनेगा, मुगल काल में घरेलू मामलों का प्रधान कौन होता था? तब आप कहेंगे मीर ए सामा। क्वेश्चन कि मुगल काल में राजा, उसके परिवार, उसके महल की दैनिक आवश्यकताओं को पूर्ति करने वाला अधिकारी कौन होता था? मीर ए सामा। इसके पास साम्राज्य के अंदर आने वाले कारखानों के प्रबंधन का स्वतंत्र भार होता था, जैसे यहां पर लिखा है, ठीक है। इसके बाद अगला अधिकारी है केंद्रीय स्तर पर मोहतसिब। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति होता था। देखिए, ये प्रजा के नैतिक आचरण को नियंत्रित करता था, यानी शरीयत कानून के अनुसार प्रजा के कार्यों का निरीक्षण और नैतिक नियमों की देखभाल करता था कि कोई ऐसे काम तो नहीं कर रहा है जो शरीयत कानूनों के खिलाफ है, किसी का नैतिक आचरण खराब तो नहीं है, वो सब देखने का काम कौन करता था? मोहतसिब। तो मोहतसिब एक नैतिक आचरण अधिकारी होता था जो देखता था कि समाज में कोई गलत चीजें तो चल नहीं रही हैं। ये इंपॉर्टेंट व्यक्ति हो जाएगा। औरंगजेब के काल में हिंदू मंदिरों और पाठशालाओं को तोड़ने का कार्य इसी मोहतसिब को दिए गए थे। क्वेश्चन बनेगा, औरंगजेब के काल में मंदिरों को तोड़ने का काम किसे सौंपा गया था? तो मोहतसिब, जो कि कौन था? नैतिक आचरण की जांच करने वाला, देखभाल करने वाला अधिकारी था। बाद में इसी को मंदिर तोड़ने का काम भी दिया गया। ये पद केंद्रीय प्रशासन के साथ साथ प्रांतों में भी होते थे। जैसे मीर बख्शी केंद्र में है, बख्शी प्रांतों में है। मोहतसिब नामक अधिकारी केंद्र में भी होता था, जैसे गृह मंत्री केंद्र में भी होता है और अलग-अलग राज्यों में भी होता है, वैसे ही तो मोहतसिब अलग-अलग प्रांतों में भी होता था। काम इसका दोनों जगह एक था, आचरण की देखभाल करना, प्रजा पर देख नजर बनाए रखना कि वो किसी भी कानून का उल्लंघन ना करे, ठीक है। तो ये था मोहतसिब, जिसको आपने ध्यान रखना है। तो मीर सामा घरेलू मामलों का प्रधान, मोहतसिब आपका नैतिक आचरण को देखने वाला। अगला अधिकारी है प्रधान काजी। प्रधान काजी यानी प्रधान न्यायाधीश। काजी उल कुजात, जिसे शॉर्ट में काजी लिखा जाता है, फौजदारी मुकदमों का फैसला इस्लामी कानूनों के अनुसार करता था। जो ये काजी होता था, काजी उल कुजात होता था, यह जिलों में, प्रांतों में, नगरों में, शहरों में ये न्यायाधीश का काम करता था। इस काजी की नियुक्ति करने का जो काम करता था वो प्रधान काजी करता था। बस इतना सा यहां पर आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
काजी की मदद के लिए मुफ्ती नियुक्त किए जाते थे। तो प्रधान काजी का काम क्या है? जिलों में, प्रांतों में, सूबों में काजियों की नियुक्ति करना, ठीक है। अगला है नजीर ए ब्यूतात। यह शाही कारखानों का अधीक्षक होता था। शाही कारखानों का जो प्रमुख होता था उसे नाजिर ए ब्यूतात कहते थे। मुगल काल में ब्यूतात कारखानों के लिए इस्तेमाल होता था, इस चीज को ध्यान रखना। और नाजिर ए ब्यूतात यानी यहाँ का प्रमुख व्यक्ति। अगला है मीर ए आतिश। मुगल काल में तोपखाने का जो निरीक्षक होता था, जो प्रमुख होता था, उसे मीर ए आतिश कहते थे। यह भी सवाल पेपर में बना है। अगला है दरोगा ए डाक। दरोगा ए डाक आपके डाक निरीक्षक होता था और केंद्र में गुप्तचर विभाग का प्रमुख होता था दरोगा ए डाक। इसके अलावा गुप्तचर विभाग के प्रमुख के अलावा यह पत्र व्यवहार का प्रभारी भी होता था, डाक व्यवस्था का भी प्रमुख होता था, ठीक है। तो दरोगा ए डाक केंद्र में गुप्तचर विभाग का प्रमुख होता था और पत्र व्यवहार का काम देखता था। अगला है मीर ए बर। तो मीर ए बर कौन होता था? ये आपका प्रमुख वन अधिकारी होता था, वन अधीक्षक होता था, ठीक है। मीर ए तोजक की बात करें, इसका कार्य धार्मिक उत्सवों आदि का प्रबंधन करना होता था। देखिए, नैतिक आचरण की देखभाल करना मोहतसिब काम करेगा, धार्मिक उत्सवों का प्रबंधन करना, उनको मैनेज करना, उनको आयोजित करना, उसका काम मीर ए तोजक करता था, ठीक है। अगला है मीर ए अर्ज। बादशाह के पास भेजे जाने वाले आवेदन पत्रों का प्रभारी होता था मीर ए अर्ज। अर्ज से आप अर्जी को याद कर लीजिए तो आपकी अर्जी को राजा तक पहुंचाने का जो काम करेगा वो मीर ए अर्ज करता था। अगला है मीर ए बहर, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। यह जल सेना का प्रधान होता था। मुख्य कार्य इसका होता था शाही नौकाओं की देखभाल करना। जो इनकी नौसेना, मुगलों की अपनी तो नौसेना नहीं होती थी, लेकिन जो इनके तटीय प्रांत थे, तटीय जो इनके राज्य थे, उनके पास अपनी जो लोकल सेना होती थी, नौसेना, उनकी देखभाल करना, उनकी नौकाओं की देखभाल करने का काम मीरे बहर करता था। तो जल सेना का प्रधान होता था, ठीक है। वाक्य नवीस की बात करें, दो व्यक्ति हैं, देखिए, वाक्य नवीस और खुफिया नवीस। वाक्य नवीस समाचार लेखक होता था मुगल काल में और खुफिया नवीस गुप्त पत्र लेखक होते थे। समाचारों के माध्यम से राजा को, केंद्र प्रशासन को जानकारी देने का काम वाक्य नवीस करता था। कुछ खबरें गुप्त रूप से पहुंचाई जाएंगी, उसके लिए खुफिया नवीस होता था, ठीक है। अगला है हरकारा। ये जासूस और संदेशवाहक दोनों होते थे। तो मुगल काल में जासूस और संदेशवाहक को क्या कहते थे? हरकारा कहते थे। अगला वितकची, ये भी एक इंपॉर्टेंट अधिकारी है। अकबर ने अपने शासनकाल में दरबार की सभी घटनाओं और खबरों को लिखने के लिए इनकी नियुक्ति करी थी। तो वित्तकची कौन होता था? एक मुख्य तौर पर लिखने का काम, दरबार में जो घटनाएं घटी उनको लिखने का काम कौन करता था? वो करता था वितिकची। इसको आपने याद करना है, ठीक है।
वित्तकची की बात करें, यह प्रांतों में भी काम करता था, प्रांतों में भूमि पर लगान संबंधी कागजात तैयार करता था। इसके दो काम हो गए, पहला काम दरबार में खबरों को लिखना, जो घटनाएं घट रही हैं उनको लिखना। दूसरा, प्रांतों में भी एक्टिव होता था, प्रांतों में वित्तकची होता था जो कि भूमि से संबंधित कागजात तैयार करता था। ठीक है, यह अमल गुजार के अधीन काम करता था। अभी जब हम प्रांतीय शासन देखेंगे उसमें हम अमल गुजारी के बारे में बात करेंगे, उसी अधिकारी के अधीन काम करता था ये प्रांतों में। ठीक है, केंद्र में काम क्या है? दरबार की घटनाओं को लिखना, और प्रांतों में काम क्या है? भूमि संबंधी कागजात तैयार करना। और किसके अधीन था? अमल गुजार के अधीन था। अगला है परवानची। परवानची कौन था? ऐसी आज्ञाओं को लिखने वाला जिस पर सम्राट के मोहर की आवश्यकता नहीं है, वो होता था परवानची। तो वित्तकची कौन था? दरबार की घटनाओं को लिखने वाला। परवानची आज्ञाओं को, आदेशों को लिखता था और उन आदेशों को लिखता था जिन पर राजा की मोहर की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, अगला है दीवान ए वरीद। मुगल काल में यह गुप्तचर विभाग के लिए इस्तेमाल होता था। दीवान ए इंशा, सुल्तान के आदेशों को लिखने वाला। देखिए, जिन पर मोहर की आवश्यकता है उनको लिखता था, जिन पर मोहर की आवश्यकता नहीं है उनको लिखता था परवानची। और अंत में दीवान ए रिसालत, यह एक विदेश विभाग था। तो ये था इनका केंद्रीय प्रशासन जिसमें इतने सारे महत्वपूर्ण अधिकारी थे। हमने वितकची को देखा, हरकारा को देखा, वाक्य नवीस, खुफिया नवीस को देखा, दीवान ए तन को देखा, मीर ए बर को देखा, मीर ए बहर को देखा, मीर ए आतिश को देखा, ब्यूतात को देखा, सारे इंपॉर्टेंट अधिकारियों को हमने कवर किया। अब बात करेंगे इनके प्रांतीय प्रशासन के बारे में। जैसा मैंने आपको ऊपर कहा, मुगल साम्राज्य सूबों में बटा होता था, सूबे जिलों में बटे होते थे, जिले परगनों में बटे होते थे और परगने गांव में। तो पहले एक बेसिक आइडिया इनका ले लेते हैं, फिर डिटेल में पहले सूबों की, फिर जिलों की, फिर परगनों की बात करेंगे। देखिए, मुगल साम्राज्य सूबों में बटा हुआ था, ठीक है। सूबे का जो प्रमुख अधिकारी होता था उसे सिपह सालार या सूबेदार कहा जाता था। सीधा क्वेश्चन बनेगा, मुगल काल में सूबे का प्रमुख क्या कहलाता था? सूबेदार कहलाता था या सिपह सालार कहलाता था, ठीक है। फिर आती है दूसरी प्रशासनिक इकाई जिले। सूबे जिले या सरकार में विभाजित होते थे। कई बार मैंने आपको कहा मुगल काल में जिलों को सरकार कहते थे, तो जिले जो आपके सूबे होते थे वो कई सारे सरकार में विभाजित थे। जिले का जो प्रमुख होता था उसे फौजदार कहा जाता था। अब आपका और ज्यादा कंफ्यूजन क्लियर हो रहा होगा कि मुगल काल में फौजदार कौन होता था। तो मुगल काल में जिले का जो प्रमुख होता था उसे फौजदार कहते थे, इसको आपने याद करना है, ठीक है।
जिले का प्रमुख फौजदार, सूबे का प्रमुख सिपाही सालार। इसके बाद होता था परगना। परगने का जो अधिकारी होता था सर्वोच्च, उसे सीकदार कहा जाता था मुगल काल में। जो सरकार यानी जिले होते थे वो परगनों में विभाजित होते थे। परगने के प्रमुख को सीकदार कहते थे। और फिर आता था गांव। जो परगने हैं वो कई सारे गांवों से मिलकर बने होते थे। गांव के प्रमुख को मुकद्दम, चौधरी या खत कहा जाता था। तो मुगल काल में गांव के प्रमुख को क्या कहेंगे? ग्राम प्रधान नहीं कहते थे, उसे मुकद्दम कहते थे, चौधरी कहते थे या खत कहते थे। तो अब आपको पता चल गया, सूबे के प्रमुख को सूबेदार कहते थे, जिले के, के प्रमुख को फौजदार कहते थे, परगने के प्रमुख को सीकदार कहते थे और गांव के प्रमुख को मुकद्दम, चौधरी या खत कहते थे। अब हम इनके बारे में और डिटेल में जानेंगे और इनके अलावा अलग-अलग प्रशासनिक इकाई में कौन-कौन से अधिकारी थे उनको जानेंगे। सबसे पहले मुगलकालीन सूबों के बारे में बात करते हैं। इनकी संख्या को देख लेते हैं। देखिए, जो प्रांतीय व्यवस्था थी कि अपने साम्राज्य को प्रांतों में बांट दो, इस व्यवस्था को अकबर ने शुरू किया। बाबर को टाइम मिला नहीं और हुमायूं भी इधर उधर ही घूमता रहा, प्रॉपर शासन उसने किया नहीं। अकबर ने अपने साम्राज्य को कई सारे प्रांतों में बांटा। क्वेश्चन आता है, अकबर ने अपने साम्राज्य को कितने सूबों में, कितने प्रांतों में बांटा था? तो अकबर ने अपने पूरे साम्राज्य को बारह सूबों में बांट दिया था। ठीक है, इन बारह सूबों में अकबर के ही काल में तीन नए सूबे और जुड़ गए थे, जिसमें अकबर ने बरार को, खानदेश को और अहमदनगर को जीत लिया था। देखिए, दो क्वेश्चन बनेंगे, अकबर ने किन किन सूबों को जीता, कितने सूबों को जीता, तीन सूबों को जीता। लेकिन सवाल आता है अपने साम्राज्य को कितने सूबों में बांटा, तो कितने सूबों में बांटा? उसने बारह सूबों में बांटा। और अकबर का काल जब खत्म हुआ तब तक मुगल काल में सूबों की संख्या कितनी हो गई थी? पंद्रह हो गई थी, क्योंकि बारह पहले थे, अकबर ने तीन नए जोड़ लिए थे। सवाल आता है जहांगीर के काल में सूबों की संख्या कितनी थी? तो जहांगीर के काल में सूबों की संख्या पंद्रह ही रही। ठीक है, शाहजहां ने फिर से तीन नए सूबों को जोड़ जीता, उनको अपने साम्राज्य में मिलाया और शाहजहां के काल में सूबों की संख्या अट्ठारह पहुंच गई। शाहजहां ने कश्मीर, थट्टा और उड़ीसा को जीता था। फिर आता है औरंगजेब। औरंगजेब ने बीजापुर और गोलकुंडा इन दोनों को जीता और अपने काल में सूबों की संख्या कर ली थी इसने बीस। तो क्वेश्चन आएगा, अकबर ने कितने भागों में बांटा था, कितने सूबों में बांटा था? बारह। जहांगीर के काल में कितने थे? पंद्रह। शाहजहां के काल में कितने थे? अट्ठारह। और औरंगजेब के काल में इनकी संख्या बीस हो गई थी। ठीक है, बीजापुर को औरंगजेब ने सोलह सौ छियासी में और गोलकुंडा को सोलह सौ सत्तासी में जीता था। इनके वर्ष भी पूछ लेता है। तो ये सूबों वाला क्वेश्चन है, बहुत बार पेपर में बना है।
अब सूबे के अधिकारियों की बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट और सर्वोच्च अधिकारी होता था सिपह सालार, जिसे सूबेदार भी कहते थे, गवर्नर भी कहते थे। चलिए, ये सूबे का प्रमुख अधिकारी होता था। अब हम केवल सूबे की बात कर रहे हैं तो इनको सूबे के संदर्भ में याद करना, ठीक है। सूबेदार कौन है? जिले का अधिकारी नहीं है, ये सूबे का अधिकारी है, ठीक है। ऐसे कंफ्यूजन आपको एग्जामिनर करता है, इसलिए मैंने बिल्कुल शॉर्ट नोट्स हैं और बिल्कुल टॉपिक वाइज हम लेकर चले हैं कि पहले सूबे को पढ़ लेंगे, फिर जिलों को पढ़ लेंगे, फिर परगनों को पढ़ लेंगे। ये सूबे का प्रमुख अधिकारी होता था। इसे सूबे के संपूर्ण सैनिक और असैनिक अधिकार प्राप्त थे, यानी सूबे का सर्वोच्च अधिकारी यही होता था। इसकी अपनी खुद की सेना होती थी। सूबे में कर एकत्रण और न्याय आदि का फैसला यही करता था, ठीक है। मुगल काल में सूबेदारों को किसी भी राज्य से संधियां और सरदारों को मनसब प्रदान करने का अधिकार नहीं था। देखिए, जो ये सूबे हैं, सूबेदार है, एक पूरे राज्य का प्रमुख है, यानी एक मुख्यमंत्री है। एक तरीके से अगर हम आज की कंडीशन से इसको कंपेयर करते हैं, किसी भी मुख्यमंत्री को किसी दूसरे देश के साथ संधि करने का या किसी दूसरे देश के किसी व्यक्ति को उपाधि देने का अधिकार नहीं होता। वही यहां पर लागू था कि जो भी सूबेदार है अपने प्रांत का प्रमुख जरूर है, लेकिन उसे किसी दूसरे प्रांत के साथ, किसी दूसरे राज्य के साथ न संधि करने का अधिकार है, न उन्हें कोई पदवी देने का अधिकार है। लेकिन इसका एक अपवाद है, एकमात्र सूबेदार गुजरात का जो था टोडरमल। दीवान बनने से पहले यह सूबेदार के पद पे था। टोडरमल को राजपूतों से संधि और उनको मनसब प्रदान करने का अधिकार दिया गया था। मनसब प्रदान करना यानी उनको एक पद दे देना कि आप हमारे यहाँ आइए, आपको इतने मनसब का हम पद देते हैं, आप अपनी एक बड़ी सी सेना रखिए। तो कौन सा वो था सूबेदार जिसको यह अधिकार था? टोडरमल था, ठीक है। बाकी किसी सूबेदार को यह अधिकार नहीं दिए गए थे। ऐसे वाले जो क्वेश्चन होते हैं, जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी कहा, ये आपको कथन वाले क्वेश्चन में मिलते हैं कि सूबेदार परगने का अधिकारी होता था, जिले का होता था या सूबे का होता था। तो आसानी से तो आप सूबेदार बता देंगे, लेकिन अगर उसने सूबेदार की जगह पर सिपह सालार लिख दिया तो कि सिपह सालार कहाँ का होता था, जिले का, प्रांत का या परगने का, तब आपको पता होना चाहिए कि वो प्रांत का होता था, सूबे का होता था। अब उसको क्या संधि करने का अधिकार था, तब आप कहेंगे नहीं था, क्योंकि हमने पढ़ा है इसको। और एकमात्र कौन है जिसको अधिकार था, वो टोडरमल था, ठीक है। इसके बाद सूबे में सूबेदार के बाद, सिपह सालार के बाद दीवान होता था, प्रांतीय दीवान। केंद्र में भी एक दीवान है जो राजा के बाद दूसरे नंबर पर है, लेकिन सूबों में, प्रांतों में सर्वोच्च अधिकारी कौन है? सूबेदार है। उसके बाद आता है प्रांतीय दीवान। लेकिन ऐसा नहीं है कि इसकी शक्तियां कमजोर थी। देखिए, यह केंद्रीय दीवान के अधीन होता था, ना कि सूबेदार के अधीन। है प्रांत में, लेकिन अधीन किसके है? जो ऊपर वाला है, केंद्र वाला दीवान है, उसके अधीन है, सूबेदार के अधीन नहीं है। सूबेदार को रिपोर्ट नहीं करेगा, उसके समक्ष होता था। जैसे केंद्र में वजीर और वकील थे, वैसे ही सूबे में सूबेदार और दीवान थे, ठीक है।
ये प्रांत में वित्त विभाग का अध्यक्ष होता था। उस राज्य में सारे वित्त से संबंधित जो काम होंगे, राजस्व से संबंधित, वो ये करेगा। दीवान का कार्य भूमि राजस्व और कर एकत्रित करना था और नागरिक प्रशासन था। सूबेदार और दीवान सूबे के स्वतंत्र और समान सत्ता अधिकारी होते थे, यानी सत्ताधारी होते थे, दोनों की शक्तियां बराबर थी। तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि सूबे का जो दीवान होता था क्या वो सूबेदार के अधीन होता था? तब आप कहेंगे नहीं, क्योंकि दोनों स्वतंत्र होते थे और जो दीवान है वो डायरेक्ट ऊपर वाला जो दीवान था, केंद्रीय दीवान, उसके अधीन होता था। ये दोनों सूबेदार और दीवान एक दूसरे पर नियंत्रण रखते थे। इस पद का सृजन अकबर ने सूबेदारों की शक्ति को नियंत्रित करने के लिए किया था। जैसे केंद्र में वकील के पद को नियंत्रित करने के लिए, उसकी शक्ति को खत्म करने के लिए, नियंत्रित करने के लिए केंद्रीय दीवान बनाया, वही स्थिति प्रांतों में, सूबों में सूबेदारों की थी, उनको कंट्रोल में लाने के लिए प्रांतीय दीवान बनाया। तो प्रांतीय दीवान और केंद्रीय दीवान काम दोनों के एक ही हैं, वित्त विभाग को देखना, राजस्व से संबंधित काम करना, और पावर भी लगभग दोनों की एक है। केंद्र में उसकी वकील के समकक्ष थी और यहां पर सूबेदार के समकक्ष है। ठीक है, चलिए अगला है प्रांतीय बख्शी। बख्शी की नियुक्ति केंद्रीय मीर बख्शी के अनुरोध पर शाही दरबार के द्वारा होती थी। अब मीर बख्शी ऊपर भी है, राज्यों में जो होता था, प्रांतों में जो होता था उसे बख्शी कहा जाता था, और जो ऊपर केंद्र में होता था उसे मीर बख्शी कहते थे। इसका मेन काम क्या है? सूबे की सेना की देखभाल करना। तो सेना का सर्वोच्च अधिकारी मीर बख्शी है, और सूबे की सेना की देखभाल करना, सूबे की सेना का अधिकारी कौन है? वो प्रांतीय बख्शी है। ठीक है, प्रांतीय बख्शी सेना को वितरण, वेतन वितरण करने का काम भी करता था। अब जैसा मैंने ऊपर आपको कहा कि एक विभाग, एक अधिकारी है दीवान ए तन, वो कौन था? वो था आपका केंद्र में सैनिकों को वेतन देने वाला। सैनिकों को वेतन वितरण करने का काम कौन करता था? दीवान ए तन करता था। लेकिन सूबों में वही काम कौन कर रहा है? बख्शी कर रहा है। तो इस वाले कंफ्यूजन को भी आपने क्लियर करना है कि वेतन बांटने का काम केंद्रीय स्तर पर दीवान ए तन करता था और प्रांतों में वो काम बख्शी करता था। प्रांतीय बख्शी, दोनों में यही एक मेन डिफरेंस होता था। बाकी सेना का प्रमुख वो भी है केंद्र में, ये राज्य में प्रमुख है, लेकिन डिफरेंस क्या है? वो वेतन का वितरण नहीं करता है जो केंद्र वाला बख्शी है, मीर बख्शी, ये वाला करता है, प्रांतों वाला करता है। ठीक है, अगला है प्रांतीय सद्र या मीर ए अदल, या जिसे सदर भी कहा गया है, और साथ में काजी, यानी सदर और काजी। साधारणतः सूबे में सदर और काजी का पद एक ही व्यक्ति को दिया जाता था। सदर के रूप में जब काम करता था तो प्रजा के नैतिक चरित्र और इस्लाम धर्म के कानूनों की पालन की व्यवस्था करता था, और काजी के रूप में जब काम करता था तो न्याय अधिकारी के रूप में काम करता था। तो प्रांतों में नैतिक चरित्र को देखने वाला कौन है सूबों में? वो है हमारा सदर।
और केंद्र में कौन था? मोहतसिब। अभी हम देखेंगे भी। केंद्र में सदर कौन था? धार्मिक मामलों में सलाहकार राजा का, ठीक है। और जब राजा नहीं होता था वो न्याय के काम भी करता था, जैसे मैंने आपको ऊपर कहा, वही काम सदर और काजी ये दोनों करते थे। ज्यादातर प्रांतों में एक ही व्यक्ति को ये दोनों पद दिए जाते थे। सदर के रूप में काम करेगा तो नैतिक चरित्र को देखेगा, और जब काजी के रूप में काम करेगा तो न्याय करेगा, ठीक है। अगला है वाक्य नवीश। वाक्य नवीश सूबे के गुप्तचर विभाग का प्रमुख होता था। केंद्र में समाचार लेखक है, लेकिन सूबे में गुप्तचर विभाग का प्रमुख होता था वाक्य नवीश। सीधा क्वेश्चन, मुगल काल में प्रांतों में गुप्तचर विभाग का प्रमुख कौन है? तब आप कहेंगे वाक्य नवीश। फिर है कोतवाल। सूबे की आंतरिक शांति और सुरक्षा की व्यवस्था करता था कोतवाल, ठीक है, सूबे में। तो ये हमने सूबे के अधिकारियों को देखा। अब बात करेंगे जिले के अधिकारियों की, और जिले को क्या कहते थे? सरकार कहते थे। देखिए, मुगल काल में प्रत्येक सूबा कई जिलों में, कई सरकारों में बटा हुआ था। अब इसका इंपॉर्टेंट सबसे बड़ा अधिकारी है फौजदार। यह सरकार का यानी जिले का मुख्य प्रशासक और सैन्य अधिकारी होता था। यानी यहां पर बख्शी की जरूरत नहीं है, बख्शी केवल सूबेदार सूबे सूबे में होता था, बख्शी केवल सूबे में होता था। अब हम जिलों की बात कर रहे हैं। जिलों में मुख्य सैन्य अधिकारी और जिलों का प्रमुख अधिकारी प्रशासक कौन होता था? फौजदार होता था। अब आपका क्लियर हो गया। अगर आपको पूछ लिया जाए फौजदार मुगल काल में किसका प्रमुख था, जिले का, सूबे का, परगने का, किसका था? अब आप बताएंगे जिले का था। इसका काम क्या है? जिले में कानून व्यवस्था को बनाए रखना, चोर लुटेरों से जनता की रक्षा करना। तो सैन्य अधिकारी भी यही है और जिले का प्रमुख भी यही है। शेर शाह के समय इसे मुंशी ए मुंशीफान कहा जाता था। तो फौजदार का ही दूसरा नाम है, शेरशाह सूरी के काल में यह नाम प्रचलित था। कालांतर में फौजदार को न्यायिक अधिकार भी दे दिए गए और बाद में यह पद वंशानुगत हो गया और जिले का सर्वोच्च अधिकारी भी वो बन गया, यानी न्याय का काम भी वो करेगा, बाद में उसी का बेटा फौजदार बन जाएगा। तो फौजदार को लेकर के ये चार बातें आपको याद करनी है। मुख्य अधिकारी भी होता था, प्रमुख सैन्य अधिकारी भी होता था, रक्षा की जिम्मेदारी भी इसकी है और बाद में इसको न्यायिक अधिकार भी दे दिए गए, ठीक है, फौजदार को। अगला है आमिल या अमल गुजार, जिसके बारे में हमने ऊपर बात करी थी, किसको हम आगे डिटेल में जानेंगे। देखिए, आमिल ए अमल गुजार दोनों एक ही नाम है, कहीं जगह पर आमिल लिखा है, कहीं पर अमल गुजार। ये जिले का वित्त अधिकारी होता था। जैसे सूबे में प्रांतीय दीवान है, केंद्र में दीवान है, जिले में आपका कौन होता था? आमिल होता था। क्वेश्चन बनेगा, मुगल काल में जिले के प्रमुख वित्त अधिकारी को क्या कहते थे, या मुगल काल में जिले में लगान वसूल करना कौन काम करता था ये, तब आप कहेंगे आमिल या अमल गुजार करता था, ठीक है। ये क्वेश्चन पेपर में बना है। अब फिर से वही क्वेश्चन अगर दोबारा से आ जाए कि आमिल किस स्तर पे होता था, क्या यह परगनों में होता था, जिलों में होता था या सूबों में होता था? अभी हमने ऊपर सूबा देखा, सूबे में तो नहीं था।
वहां पर यह काम कौन कर रहा है? प्रांतीय दीवान कर रहा है। जबकि जिलों में कौन कर रहा है? ये काम हमारा आमिल कर रहा है, ठीक है। लगान वसूल करना, कृषि और किसानों की देखभाल करना इसका काम था। किसानों को तकावी लोन बांटना और वसूलने का अधिकार इसे प्राप्त था, जो आमिल या अमल गुजार होता था। इसे आय व्यय के मासिक रिपोर्ट दरबार में भेजनी होती थी और यही जिले की आय को शाही खजाने में भेजता था। तो जिले से जो पैसा आएगा उसे एकत्रित करना, राष्ट्रीय खजाने में जाकर जमा करने का काम यही आमिल करता था, राज्य का, जिले का प्रमुख वित्तीय अधिकारी। अगला अधिकारी जो होता था वो था वित्तकिची। इसके बारे में हमने ऊपर भी बात करी थी। अब ये पहले केंद्र में देखा हमने, अब ये कहां पर है? अब ये जिलों में आ गया। ये लिपिक यानी क्लर्क होता था, ठीक है। यह अमल गुजार का प्रमुख सहायक होता था। जैसा हमने देखा था ना कि ये किसके अधीन काम करता है? अमल गुजार के। जिले में भूमि और राजस्व संबंधी कागज तैयार करने का काम यही करता था, ठीक है। जिलों में भी कोतवाल की नियुक्ति करी जाती थी और इसका काम भी वही था जो सूबों में था कि नगर में शांति सुरक्षा को स्थापित करेगा, साथ में स्वच्छता, सफाई कार्य और न्यायिक कार्य जिले के अंदर यही करता था कोतवाल। खजानदार एक और अधिकारी हो गया। यह जिले का खजांची होता था जो खजानदार है और यह भी अमल गुजार के अधीन काम करता था। तो प्रमुख वित्तीय अधिकारी आमिल है, अमल गुजार है, उसी के अधीन वित्तची होगा जो भूमि से संबंधित कागजात जमा करेगा और उसी के अधीन खजानदार होगा जो खजांची का काम करेगा, ठीक है। अगला है काजी ए सरकार। अब जैसे नाम में ही लिखा हुआ है काजी ए सरकार, यानी सरकार का काजी, यानी जिले का काजी। तो यह न्यायिक कार्य करता था। न्यायिक कार्य कुछ स्तरों पर कोतवाल को भी दिए गए, लेकिन उसका मेन काम शांति सुरक्षा बनाए रखना था, स्वच्छता को बनाए रखना। न्याय के लिए ज्यादातर फिर काजी होता था जिलों में, ठीक है। औरंगजेब के काल में जजिया और जकात करों की वसूली का काम भी यही करता था, काजी करता था। कहां पर है ये? जिलों में है, ठीक है। अब बात करेंगे परगनों की। हमने सूबा देख लिया, सूबे के अधिकारियों को देखा, अब आपके डाउट कई सारे क्लियर हो गए होंगे। अब बात करते हैं परगने की। प्रत्येक सरकार या जिला परगनों में बटा होता था मुगल काल में। कौन हो गया यहाँ का प्रमुख? सीकदार। शांति और सुरक्षा इसका मेन काम होता था। जैसे जिले में फौजदार हो गया, वैसे ही परगनों में सीकदार हो गया। मुख्य अधिकारी भी है, सैन्य अधिकारी भी है और शांति स्थापित करना इसका काम है। किसका? सीकदार का। अब फिर से वही क्वेश्चन, सीकदार नामक अधिकारी किसका सर्वोच्च अधिकारी होता था? जिले का, सूबे का, परगने का। अब आपको पता है परगने का होता था, ठीक है। इसके बाद आता है आमिल, वही वाला पद जो जिले में भी है और अब परगने में भी है। परगने का वित्त अधिकारी हो गया। किसानों से लगान वसूल करना इसका काम होता था। अकबर ने अपने शासनकाल में हर परगने में मालगुजारी आय एकत्रित करने के लिए आमिल नामक अधिकारी नियुक्त करना शुरू किया।
इस आमिल नामक अधिकारी को करोड़ी भी कहा जाता था, क्योंकि इसको टारगेट दिया जाता था कि आपने एक करोड़ दाम वसूल करना है। एक करोड़ दाम का जो मूल्य है वो पच्चीस हजार रुपए होता था और इसको टारगेट दिया जाता था कि हर परगने से एक करोड़ दाम आना ही चाहिए, इसीलिए इसे करोड़ी भी कहा जाता था जनता के द्वारा। तो आमिल कौन हो गया? वित्त अधिकारी। तो केंद्रीय स्तर पर वित्त अधिकारी कौन है? शुरू में वकील, बाद में दीवान। सूबे में भी कौन है? दीवान, प्रांतीय दीवान। लेकिन जिले और परगने में मुख्य वित्त अधिकारी कौन है? आमिल है। और इनकी नियुक्ति कौन कर रहा है? अकबर कर रहा है, पहले परगनों में और फिर हमारे जिलों में। ठीक है, इसे करोड़ी भी कहते हैं। अगला है फौजदार। देखिए फौजदार नहीं है, ध्यान रखना, फौजदार है। और ये परगने का खजांची होता था। अब जिले का खजांची कौन है? खजानदार। परगने का कौन है? फौजदार। और यही डिफरेंस है, यहीं पर कंफ्यूजन होता है और यहीं से क्वेश्चन बनता है। ठीक है, तो फौजदार आपके परगनों का खजांची होता था। अगला है कानूनगो, पटवारियों का प्रधान अधिकारी। परगने में पटवारी जो होते थे उनका जो मुख्य होता था उसे कानूनगो कहा जाता था मुगल काल में। ठीक है, क्वेश्चन बन जाएगा, पटवारियों के प्रधान को, पटवारियों के अफसर को क्या कहते थे? तब आप कहेंगे कानूनगो कहा जाता था। और फौजदार भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब ये खजांची है तो ये किसके अधीन काम करेगा? आमिल के अधीन काम करेगा, सिंपल सी बात है। ये परगने की पैदावार, मालगुजारी, भूमि, कृषि संबंधी कागजों को तैयार करता था। कौन? कानूनगो जो हो गया, और कानूनगो के ही अधीन सारे पटवारी काम करते थे। अगला है कारकुन। ये कानूनगो नहीं, अब कारकुन लिखा है, यानी क्लर्क। ये परगने के क्लर्क होते थे जो लिखा पढ़ी का काम करते थे। कौन? कारकुन हो गए। तो कारकुन कानूनगो अलग हो गया, पटवारियों का प्रधान हो गया। परगने में जो क्लर्क होते थे, जो लिखा पढ़ी का काम करते थे कि कितनी पैदावार हुई है, कितना पैसा पहुंच गया, कितना पहुंचना है, कितना बकाया है, वो सब काम कौन करते थे? कारकुन करते थे, क्लर्क करते थे। अब आते हैं सबसे अंतिम इकाई के बारे में, प्रशासनिक इकाई, ग्राम प्रशासन। परगनों के अंतर्गत शामिल गांवों को मावदा या दिही कहा जाता था। मुगल काल में परगने गांवों में बटे होते थे। इन गांवों को मावदा या दिही कहते थे। इनके अंदर शामिल छोटी-छोटी बस्तियों को नागला कहा जाता था, इसको भी ध्यान रखना है। ठीक है, मुगल प्रशासन में गांव एक स्वायत्त संस्था होती थी जिसके प्रशासन का कार्य मुगल अधिकारियों को नहीं दिया जाता था। गांवों के ही जो लोग होते थे उन्हीं में से किसी को वहां का प्रमुख बना दिया जाता था, कोई अलग से केंद्र से या प्रांतों से, जिलों से नहीं भेजा जाता था। तो मुगल काल में गांव एक स्वायत्त संस्था होती थी। खुद ग्राम पंचायत ही अपने गांव की सुरक्षा, सफाई और शिक्षा की देखभाल करती थी। सुरक्षा भी करती थी, सफाई का काम भी यही ग्राम पंचायतें करती थी और शिक्षा का भी पूरा ध्यान ये रखते थे।
दो तीन इंपॉर्टेंट अधिकारी हैं, खासकर दो जो पूछे जाते हैं। मुकद्दम या चौधरी, जिसे खत भी लिखा है, यह गांव का ग्राम प्रधान होता था। मुगल काल में गांव के मुखिया को कहते थे मुकद्दम। ग्राम प्रधान की सहायता के लिए पटवारी होते थे। गांवों में पटवारियों की भी नियुक्ति होती थी और उन उनका काम होता था ग्राम प्रधान की मदद करना। और ग्राम प्रधान को क्या कहते थे? मुकद्दम कहते थे। इसी प्रकार एक होता था मुसद्दी, ये बंदरगाहों के प्रशासन की देखभाल करता था मुगल काल में। इसको भी याद करेंगे, क्वेश्चन बन जाएगा। तो गांवों से संबंधित यही दो अधिकारी आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने मुगल प्रशासन के बारे में बात करी, हमने केंद्रीय प्रशासन को देखा, इंपॉर्टेंट अधिकारियों को देखा, मुगल साम्राज्य के विभाजन को देखा, सूबेदारों को देखा, सूबों के बारे में बात करी, उनकी संख्या को जाना, सूबे के जो इंपॉर्टेंट अधिकारी हैं उनके काम क्या हैं उनको देखा, फिर हमने जिलों की बात करी, परगनों की बात करी, ग्राम की बात करी। उम्मीद करता हूं आपका एक एक डाउट यहां पर अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगले वीडियो में हम मुगलों की सैन्य व्यवस्था के बारे में बात करेंगे, मनसबदारों के बारे में बात करेंगे, कौन उसको लेकर आया, किसने उसमें क्या परिवर्तन किया, दो अस्पा तीन अस्पा क्या था, उन सबको अगली क्लास में कवर करेंगे। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.